अमीरों के पाँच नियम, संशोधित संस्करण, डॉक्टर सुधीर दीक्षित। प्रस्तावना। जिस तरह गणितज्ञ बनने के लिए हमें गणित के नियम मालूम होने चाहिए, उसी तरह अमीर बनने के लिए हमें अमीर बनने के नियम मालूम होने चाहिए। अमीर बनना उतना मुश्किल नहीं है जितना कि आमतौर पर समझा जाता है। आपकी हालत वाल्ट डिज्नी से तो बेहतर होगी, जो इतने कंगाल थे कि उनके पास अपने जूते की मरम्मत कर, करने के भी पैसे नहीं थे। आपकी हालत धीरू भाई अंबानी से तो बेहतर होगी, जो कभी पेट्रोल पंप पर पेट्रोल भरते थे। आपकी हालत एंड्रयू कार्नेगी से तो बेहतर होगी, जो कभी मजदूरी करते थे। कम से कम आपकी हालत निश्चित रूप से हरलेन सैंडरसन से तो बेहतर होगी, जो साठ साल की उम्र में फक्कड़ थे। ये सभी और इनके जैसे अनेक लोग असामान्य विपत्तियों और बाधाओं से संघर्ष करने के बाद अमीरी के शिखर तक पहुँचे थे। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि उन्होंने जाने अनजाने में अमीर बनने के नियमों का पालन किया। अमीरों के पाँच नियम पढ़कर जानें कि अमीर लोगों ने किन नियमों का पालन करके सफलता पाई, उन्होंने अपने सामने आई मुश्किलों का सामना कैसे किया और किन आदतों की वजह से वे अमीर बने। इस पुस्तक को पढ़ने से आपका ज्ञान तो बढ़ेगा ही, आपको प्रेरणा भी मिलेगी। इन दौलतमंद लोगों के जीवन से प्रेरणा पाकर अगर आप इन नियमों को अपने जीवन में थोड़ा सा ही उतार लें तो भी आप अपनी आर्थिक स्थिति में संतोषजनक सुधार पाएँगे। यदि इन नियमों का <clears throat> इन नियमों पर चलकर वे अमीर बने थे तो आप भी बन सकते हैं। ऑस्कर वाइल्ड की बात याद रखें, सफलता एक विज्ञान है। जब आप परिस्थितियाँ तैयार कर लेते हैं तो आपको परिणाम मिल जाता है। अमीरों के पाँच नियम पढ़ने से पहले पुस्तक की रूपरेखा जान लें। प्रथम संस्करण में हजारों अमीरों के अध्ययन के आधार पर दुनिया के 112 अमीरों को चुना गया था। इस संस्करण में भी अमीरों की संख्या 112 ही है। बस पुस्तक को समसामयिक बनाने के लिए कुछ पुराने नाम हटाकर कुछ नए नाम जोड़े गए हैं। बहरहाल इसमें सिर्फ उन्हीं अमीरों को शामिल किया गया है जिन्होंने अमीरी विरासत में या संयोग में नहीं मिली थी, बल्कि जिन्होंने अपनी बुद्धिमत्ता और लगन से अपने दम पर इसे हासिल किया था। इसलिए इस पुस्तक में मुकेश अंबानी या अनिल अंबानी के बजाय उनके पिता धीरू भाई अंबानी को शामिल किया गया है, जिन्होंने रिलायंस का विशाल साम्राज्य स्थापित किया था। अमीरों के चयन के संबंध में एक सावधानी यह भी रखी गई है कि ऐसे अमीरों को शामिल नहीं किया गया है जो संदिग्ध तरीकों से अमीर बने हों। अमीरी के आंकड़े फोर्ब्स पत्रिका द्वारा 2012 में जारी विश्व के अमीरों की सूची के अनुसार दिए गए हैं। इस पुस्तक में बेहद अमीर लोगों की जीवन गाथा को नियमों के आधार पर पिरोया गया है। इसमें आपको अलग अलग अध्यायों में एक ही व्यक्ति के बारे में पढ़ने को मिल सकता है, क्योंकि उस व्यक्ति ने एक से अधिक नियमों के आधार पर अमीरी हासिल की थी।
ध्यान दें कि कई व्यक्ति सिर्फ एक ही नियम के आधार पर अमीर बने हैं, जैसे एनरो रूबिक, जिन्होंने रूबिक्स क्यूब बनाकर नया काम किया था। कई अमीर एक से अधिक नियमों पर चलकर अमीर बने थे, जैसे हेनरी फोर्ड या बिल गेट्स। पुस्तक के पीछे दी गई इंडेक्स से आपको पता चल जाएगा कि किस व्यक्ति के नाम का कहाँ उल्लेख हुआ है। इंडेक्स अंग्रेजी भाषा में दी गई है क्योंकि कई पाठकों को हिंदी की वर्णमाला में थोड़ी दिक्कत हो सकती है। <clears throat> एक और बात, इस पुस्तक में बेजान आंकड़ों पर उतना जोर नहीं दिया गया है जितना कि जीवंत प्रेरणा पर दिया गया है। कारण यह है कि कंपनियों के आंकड़े हर तिमाही या साल बदलते रहते हैं, जबकि इंसान के संघर्ष की कथा अमर रहती है। यह न भूलें कि यह पुस्तक कंपनियों का अध्ययन नहीं है, बल्कि अमीरी के नियमों का अध्ययन है। एक तरह से देखा जाए तो यह पुस्तक मेरी पूर्व प्रकाशित पुस्तक सफलता 101 की अगली कड़ी है। फ़र्क इतना है कि सफलता 101 सभी क्षेत्रों के 101 सफल लोगों पर ध्यान केंद्रित किया गया था, जबकि इस पुस्तक में सिर्फ अमीरों पर ध्यान केंद्रित किया गया है और यह जानने की कोशिश की गई है कि वे किन नियमों पर चलकर अमीर बने। तो अब इस पुस्तक को पढ़कर जानें कि ये अमीर लोग असामान्य परिस्थितियों में पैदा होने के बावजूद शिखर तक कैसे पहुँचे, उन्होंने अपनी गरीबी, अशिक्षा और असफलता से कैसे मुकाबला किया तथा इन शाश्वत नियमों पर चलकर अमीरी की मंजिल तक कैसे पहुँचे। इन पुस्तक का लक्ष्य आपको अमीर बनने की प्रेरणा देना है, क्योंकि अमीर बनने की क्षमता हर व्यक्ति में होती है। जैसा कैल्विन कूलिज ने कहा है, बहुत कम लोगों में क्षमता का अभाव होता है। ज़्यादातर लोग असफल इसलिए होते हैं क्योंकि वे अपनी क्षमता का उपयोग नहीं करते हैं। तो फिर देर किस बात की है? प्रेरणा पाएं, अपनी क्षमता का उपयोग करें और अमीरी के पायदानों पर चढ़ने की तैयारी करें। डॉक्टर सुधीर दीक्षित। <clears throat> अमीरों का पहला नियम, <clears throat> नया काम करना। नया काम करने की आदत ही इंसान को पशुओं से अलग करती है। पशु नया काम नहीं करते हैं। उदाहरण के लिए, तोता दूसरों की सुनी कुछ बातें ही दोहरा सकता है, कुत्ता आज तक पेड़ पर चढ़ना नहीं सीख पाया और गाय बैल पालतू बनने के बाद भी दो पैरों पर चलना नहीं सीख पाए। निष्कर्ष यह है कि पशुओं में कोई नया काम करने या सीखने की इच्छा नहीं होती जब तक कि इंसान उन्हें सिखा न दे। उनमें सीखने की क्षमता तो होती है, जैसा हम अक्सर सर्कस में देखते हैं जब शेर आग के गोले में से छलांग लगाते हैं या भालू दो पैरों पर खड़े होकर नाचते हैं। बहरहाल ये काम पशु तभी कर पाते हैं जब इंसान उन्हें सिखाता और प्रशिक्षित करता है। उनके मन में स्वयं कोई नया काम या प्रगति करने का विचार नहीं जागता। ऐसा इसलिए है क्योंकि पशुओं को ईश्वर ने बुद्धि का वरदान नहीं दिया है। बुद्धि मनुष्य को मिला वह ईश्वरीय वरदान है जिसकी वजह से वह नया काम कर सकता है और स्वयं को प्रगति के पथ पर ले जा सकता है।
मनुष्य ने आज तक जितनी भी प्रगति की है वह सब नया काम करने की आदत का ही परिणाम है। उसने आहार के लिए प्रकृति पर निर्भर रहने के बजाय स्वयं फसल उगाना सीखा। उसने अपने काम को बोझ को हल्का करने के लिए पशुओं को पालतू बनाया। उसने मौसम के आघातों से बचने के लिए कपड़े बनाना और पहनना सीखा। उसने गुफा के बजाय घर बनाना सीखा। उसने विचारों के संप्रेषण के लिए भाषा का आविष्कार किया और भाषा के अस्थायी संप्रेषण के लिए पुस्तकों का। उसने प्रकृति के रहस्यों को समझते हुए वैज्ञानिक आविष्कार किए। उसने आग जलाना सीखा, हथियार बनाना सीखा और पहिए का आविष्कार किया। नया काम करने की आदत की बदौलत ही मनुष्य ने औद्योगिक क्रांति और संचार क्रांति करके मानव जाति को सुख समृद्धि के अभूतपूर्व सोपान पर लाकर खड़ा कर दिया है। नया काम करने की आदत ही इंसान की समूची प्रगति की नींव है। यदि मनुष्य में यह आदत नहीं होती तो हम अब भी गुफा में रह रहे होते और पुरुष शिकार पर जाते तथा महिलाएँ गुफा में बैठकर आग की रखवाली कर रही होती। हमारे आसपास की हर वस्तु, चाहे वह सेफ्टी पिन हो या टेलीफोन, इस दुनिया में सिर्फ इसलिए आई क्योंकि किसी व्यक्ति ने उसके निर्माण के बारे में सोचा और अपने विचार को साकार करने के लिए मेहनत की। नया काम करने की आदत वह मूलभूत आदत है जो प्रगतिशील समाज के केंद्रों में होती है। यही वह आदत है जिसकी वजह से इंसान घिसे पिटे पारंपरिक रास्ते पर चलने के बजाय अपना अलग रास्ता बनाता है। यही वह आदत है जिसकी वजह से इंसान अपना वजूद खोजता है और लोकप्रियता पाता है। यही वह आदत है जिसकी वजह से इंसान समाज को सुखी और ख़ुद को अमीर बनाता है। जॉर्ज वाशिंगटन कार्वर ने कहा है, सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता, लेकिन अमीरी का अगर कोई शॉर्टकट है तो वह यह है, नया काम करना, नई चीज़ों का आविष्कार करना, नया काम करने के लिए नए तरीके खोजना। जब कोई व्यक्ति समाज की किसी आवश्यकता को पूरा कर देता है तो समाज खुश होकर उसे पुरस्कार देता है और नया काम करने वाला अमीर बन जाता है। गौर करने वाली बात यह है कि अमीरी का मानदंड हमेशा बदलता रहता है। पहले पशुधन को अमीरी का पैगाम पैमाना माना जाता था, फिर भूमि को, फिर स्वर्ण या हीरो को। औद्योगिक क्रांति के बाद यह पारंपरिक मानदंड बदल चुके हैं। संचार क्रांति होने के बाद अमीरी सिर्फ एक नए विचार तक सिमट कर रह गई है। आज सिर्फ एक क्रांतिकारी नए विचार से ही आप अमीर बन सकते हैं। व्यवसाय की दुनिया अब असेंबली लाइन के युग से बाहर आ चुकी है और विचारों के युग में कदम रख चुकी है। इसलिए विचार पहले से कहीं अधिक मूल्यवान हो गए हैं। जैसा नेपोलियन हिल ने कहा है कि विचार ही समस्त दौलत का शुरुआती बिंदु है। यदि आप यह सोचते हैं कि एक विचार से अमीर बनना संभव नहीं है तो इन उदाहरणों पर गौर करें।